हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? I hope आप अच्छे होंगे। तो इससे पहले हमने ये, जैसा आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे, ये वीडियो अपलोड किया था। इसमें कुछ कमेंट्स थे आपके, उन कमेंट्सों के जवाब भी दिए जाएंगे इसी वीडियो में। तो एक फॉर्म और है जो कंप्लीट भरा हुआ है, फिलअप है, ठीक है। तो अभी लास्ट डेट चल रही है, इस टाइम पे आपको फॉर्म नहीं भरा है तो आपको भर देना चाहिए, ठीक है। और मोस्टली जो आपके कमेंट्स थे वो लास्ट में इसी वीडियो में इंक्लूड कर दिए गए हैं, ठीक है। उनके सभी के जवाब दिए गए हैं। और चलो देख लेते हैं, ये दूसरा फॉर्म है, तो इसमें क्या-क्या जानकारी फिलअप की गई थी, ठीक है। और मेरे ख्याल से कोई भी चीज़ यहाँ पर नहीं छूटेगी, यानी जो भी आपने कमेंट्स किए थे मैं साथ ही साथ जवाब देता जाऊँगा, ठीक है। और फॉर्म भी देख लेते हैं कि किस प्रकार ये भरा गया है, ठीक है। चलो देख लेते हैं।
अभी देख लेते हैं इस फॉर्म में जो भी जानकारी मांगी गई थी, ठीक है, जो भरी गई हैं और ये एक्यूरेट सही फॉर्म है, तो इसे देख लेते हैं। जो फिलअप है कंप्लीट फॉर्म है, तो इसमें जो जानकारी मांगी गई है उन्हें देख लेते हैं और जो भी एक्स्ट्रा जानकारी होगी मैं आपको बताते जाऊँगा कैटेगरी के हिसाब से, ठीक है। चलो देख लेते हैं। देखो ये तो भर्ती का नाम दे रखा है, सिंपल है, इसे कोई दिक्कत नहीं है। दूसरे नंबर पर आता है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, general teacher level second science math, ठीक है। ये यानी जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करोगे ना, ये उससे संबंधित है, तो ध्यान रखना है। देखो इन्होंने लेवल टू से भरा है, ठीक है, और नन टीएसपी का मतलब है ये राजस्थान के कुछ जिले हैं जो अनुसूचित क्षेत्र के हैं, ठीक है, तो ये उनसे संबंधित नहीं, इसका मतलब ये है, ठीक है। तो नन टीएसपी अदर राज्य है, जितने भी भर रहे हैं वो नन टीएसपी एरिया से भरे, ठीक है, चाहे साइंस मैथ से हो या हिंदी से हो या सामाजिक विज्ञान से हो या संस्कृत से, किसी भी सब्जेक्ट से हो, तो उसे नन टीएसपी ही करना होगा अदर राज्य वाले को। लेवल फर्स्ट वाले की बात करें तो उन्हें भी अगर अदर राज्य से भरना है तो उन्हें यही नन टीएसपी करना होगा, क्योंकि हमने कमेंट्स में ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन किए थे तो उसी आधार पर बता रहे हैं, ठीक है। और यहाँ पे और भी चीज़ें आती है, जैसे मान लीजिए कोई अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित है राजस्थान के, जैसे कि उदयपुर है, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, तो वो यहाँ पे जनरल से होगा ना तो भी वो टीएसपी करेगा, फिर ये नन हट जाएगी आगे से, ठीक है। ये चूज करना होता है जब आप form fill करोगे तो ये चीज़ें नॉर्मली है, जो ई मित्र वाला होगा वो इन चार जानकारियों को दे देगा आपको। अगर स्पेशल टीचर से हैं तो भी आप इसे नहीं क्लिक करेंगे, स्पेशल टीचर को करेंगे, वो उसमें ऑप्शन आता है कि टीएसपी से भर रहे हैं या नन टीएसपी से, ये चीज़ें शुरुआत में मांगी जाती हैं, तो ये आप ध्यान से पढ़ना है ये, ठीक है। और आगे चलते हैं तो ये आपकी आवेदन संख्या हो जाती है, स्टेट को भरा है और ये S S O I D हो जाएगी, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं और क्या दे रखा है इसमें। देखो ये आपके आवेदक का विवरण है, यानी जो आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपकी डिटेल डिटेल मांगी जाएगी, जैसे कि टेंथ के आधार पर जो भी मार्कशीट है आपके उसी के आधार पर भरते हैं। जैसे आवेदक का नाम, लिंग हो जाएगा, पिताजी का नाम हो जाएगा, माताजी का नाम हो जाएगा, जन्म तिथि हो जाएगी, ठीक है, और उसकी आयु कनेक्ट होकर आ जाएगी यहाँ पे। और ये देखो कैटेगरी, ठीक है, तो कैटेगरी जो भी है आपकी, जैसे इन्होंने जनरल से भरा है तो आपकी जो कोई भी हो, OBC, MBC, ST, SC, other राज्य वाले तो जनरल में आएंगे, सिंपल सा लॉजिक ये समझ के चल रहा है, ठीक है। चाहे आप आ, किसी भी राज्य से हो, आप किसी भी कैटेगरी में आ रहे हो, लेकिन यहाँ पे आप जनरल में ही आएंगे, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं, ऑप्शन है क्या आप आर्थिक रूप से कमज़ोर हैं, वर्ग में आते हैं, यानी ई डब्ल्यू एस, ठीक है, तो ये यस किया है इन्होंने, ठीक है। आगे चलते हैं, क्या विशेष दिव्यांगजन श्रेणी में आते हैं, यानी आप हैंडीकैप वगैरह, यानी विकलांगता से संबंधित, तो इन्होंने किया है नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। आगे है उप विशेष, यानी आप कह सकते हैं उप विशेष दिव्यांगजन है, यानी कोई विशेष आपके दिव्यांगजन है, तो इन्होंने एन ए कर दिया है, यानी नॉट एप्लीकेबल, ठीक है। आगे दे रखा है मल्टीपल डिसेबिलिटी, इसमें भी नो कर रखा है। और विशेष योग्यजन प्रतिशत, यानी आपने अगर कोई हैंडीकैप वगैरह होता है या कह सकते हैं दिव्यांगजन है, तो वो ओके करेगा ना, तो उसके आधार पर ये चीज़ें जानकारियाँ फिल करी जाएंगी। लेकिन जब आप है ही नहीं तो फिर इन चीज़ों को आप नो ही नो करते जाएँ, ठीक है। आगे चलते हैं, देखते हैं। फिर है धर्म, तो इन्होंने हिंदू किया है, ठीक है। उसके बाद है ये यहाँ पे हिंदू लिख रखा है, ठीक है। ये है मैरिटल स्टेटस, यानी इन्होंने अनमेरिड किया है, यानी ठीक है, अनमेरिड करते हो ना तो इसके साथ आपको बहुत सारी चीज़ें नो नो करनी पड़ेगी। यहाँ पे देखो, जैसा कि मैं आपको बता पाऊँ, अगर आपने यहाँ पे मैरिड किया तो आपको ये चीज़ें फिल करनी पड़ेंगी, जो देख रहे हैं ना एन ए, ये वाली एन ए, तो ये चीज़ें आपको फिल करनी पड़ेंगी। और जैसे जीवन साथी का नाम वगैरह, बहुत सारी मैरिज सर्टिफिकेट वगैरह के नंबर डालने होते हैं, तो ये चीज़ें खुद से भी भर सकते हैं, यानी और ये चीज़ें अगर शादी की है तो ये चीज़ें फिल कर देना, ठीक है। बाकी नहीं की है तो अनमेरिड में तो एन ए एन ए कर देना है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। क्या आप राजस्थान के अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित है, यानी हम ये कह सकते हैं हम इससे संबंधित नहीं है, तो इन्होंने नो किया है। देखो ध्यान से देखें, यहाँ पे इन्होंने नो किया है, ठीक है। आगे चलते हैं। देखो मैं जब बात कर रहा था कि ये टीएसपी और नॉन टीएसपी क्या होता है, तो ये वही है, यानी आप अनुसूचित क्षेत्र से संबंधित है तब तो यस करना है जब राजस्थान के हैं, अदरवाइज आपको नॉन टीएसपी करना है, ठीक है, अगर उस क्षेत्र से संबंधित नहीं है आप। फिर आ जाते हैं कर, ये लिख रहा है कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, यानी पत्राचार का एड्रेस है। जो भी आपका एड्रेस आधार कार्ड में या आप कह सकते हैं आपके पहचान पत्र में जो भी एड्रेस है उसे फिल कर दें। इन्होंने जैसे किया है गांव का नाम है, फिर उसके बाद जो भी गली मोहल्ला है, उसके बाद तहसील भरी है, उसमें स्टेट हो जाएगा आपका, तो उसके बाद ज़िला हो जाएगा, फिर आपके शहर का नाम हो जाएगा या गांव का, फिर उसके बाद पिन कोड नंबर हो जाएगा, फिर मोबाइल नंबर। ये चीज़ें नॉर्मल है, आप खुद से ही भरेंगे। और ऊपर जो जानकारी भरी है ना आपने पत्राचार पता में, वही आप परमानेंट एड्रेस में भर दें सेम, ठीक है। आगे चलते हैं। फिर है व्यक्तिगत विवरण, तो ये सिंपल है, आप जैसे नेशनलिटी आपकी यानी राष्ट्रीयता इंडिया हो जाएगी, गृह राज्य आपका जैसे राजस्थान है या अदर राज्य कोई भी हो सकता है यहाँ पे, गृह जिला जो भी आपका, और गृह ब्लॉक, और उसके बाद आ जाती है तहसील, और उसके बाद आ जाता है गांव, और ये लिख रखा है पूर्व स्थापित यानी settle in India from other country, तो इससे तो कोई संबंध ही नहीं है, नो करना है यहाँ पर, ठीक है। यानी आप किसी अदर देश से आए तो ऐसा तो कोई होता ही नहीं है, तो इसमें नो ही रखना है। किस देश से हैं तो इसमें एनी कर देना है, क्योंकि हम जब हमने यहाँ पर नेशनलिटी इंडिया डाल दी तो इन चीज़ों को भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे एनी कर सकते हैं, ठीक है। चलो आगे देख लेते हैं। ये कह रहा है विशेष श्रेणी, यानी ये कह रहा है कि क्या आप भूतपूर्व सैनिक हैं, या आप उत्कृष्ट खिलाड़ी रह चुके हैं, या आपके पास जो एनसीसी कैडेट कह सकते हैं सर्टिफिकेट है, यानी प्रशिक्षक हो आप उसके, तो ये चीज़ें नो ही कर देना कि मोस्टली इन चीज़ों में जो हो तो कर सकते हैं यस, यानी अदरवाइज ये सेमी में नो करना है, ठीक है। लास्ट में एक ऑप्शन आता है यहाँ पे, क्या आप मौजूदा सरकार के कर्मचारी स्थायी हैं, तो ये भी नो कर देना है। एक और आता है ऑप्शन यहाँ पे, क्या आप पारिवारिक वार्षिक आय आपकी ढाई लाख से कम है, तो देखो इन्होंने ध्यान दिया होगा जनरल से फॉर्म भरा था, ई डब्ल्यू एस का इन्होंने ओके किया था ऊपर, ध्यान दिया हो फॉर्म में, तो यहाँ पे इन्होंने यस किया है, यानी इनकी आय है वो ढाई लाख से कम है, ठीक है। और यहाँ पे विशेष का ध्यान दें, जिनकी आय कम है वही यस करें। कहने का मतलब ये है कि जिनकी ढाई लाख से कम आय है तो वो तो यस करें। और इसके लिए आपको एक आय प्रमाण पत्र देना होगा अलग से, क्योंकि जब आप ये कह रहे हो कि हमारी ढाई लाख से आय कम है तो उसके लिए आपको आय प्रमाण पत्र देना होता है लास्ट में जब ज्वाइनिंग होगी जब, ठीक है। तो यहाँ पे यस करवा करना है जब आपकी ढाई लाख से आय कम है, अधिक है, तब यहाँ पर नो कर देना है, ठीक है। लास्ट में चरित्र सत्यापन, तो इसमें ये देख रखा है कि आपके पास कोई आपराधिक रिकॉर्ड तो नहीं है, यानी क्रिमिनल कोई रिकॉर्ड तो नहीं है, जैसे थाने वगैरह में आपके संबंध कोई रिपोर्ट हो तो आपको नो ही करना है, और हो तब यस करना है, उसका विवरण भी देना होता है, ठीक है। तो आगे चलते हैं। आप जैसे देख पा रहे होंगे ये आपके वो चीज़ें हैं जो मेन चीज़ें हैं जो आपकी टेंथ और ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन की या जो भी बी एस टी सी वाले हैं तो बी एस टी सी के डिटेल भरवाई जाएंगी। देखो ध्यान दें तो शुरुआत में आपकी जो टेंथ क्लास की जो मार्कशीट है उसमें ऑल सब्जेक्ट हो जाएंगी, या विषय समूह पूछा जाएगा तो, और जो भी बोर्ड है आपका वो लिख दिया जाएगा। जैसे इन्होंने लिखा है B S E R Ajmer, उसका रोल नंबर डल जाएगा जो टेंथ की मार्कशीट में होगा। एक वर्ष में किया है यानी बारह माह इन्होंने ऐसा डाला है, उन्हें ऐसा होता नहीं है भर्तियों में ये चीज़ें भरवाई स्पेशल जा रही हैं कि ट्वेल्थ माह ये वगैरह, तो ये कर देना है, लेकिन जो मांग गया ट्वेल्थ माह कर देना। और परसेंट बेस रखा है तो देखो 2011 में किए, इनकी इतनी परसेंट थी, 600 का पूर्णांक था और इतने नंबर प्राप्त किए, और उसके बाद प्रवेश तिथि की इन्होंने डाली नहीं है, और इन्होंने पासिंग तिथि डाली, यानी पासिंग तिथि का मतलब यहाँ से पासिंग डेट है जिस ईयर में किया है, ठीक है। सिंपल है, ये ये चीज़ें आप नॉर्मली भर सकते हैं, ठीक है। सेकंड आता है आपका जो ट्वेल्थ क्लास है, इन्होंने पीसीएम थी इसमें, यानी इन पर पीसीएम थी सब्जेक्ट, और इन्होंने राजस्थानी बोर्ड से किया है, ये इनका रोल नंबर है, और एक वर्ष की होती है परसेंट बेस है, 2013 में की है, और इन्होंने इतने अंक प्राप्त किए थे 500 में से, ठीक है। तो उसके बाद इन्होंने पासिंग की है 2013 में।
यहाँ पर प्रत्येक स्टेप है देखते जाना किस हिसाब से भरा गया है ये। प्रे ग्रेजुएशन में इसमें पीसीएम थी और राजस्थान वो सॉरी यूनिवर्सिटी ऑफ राजस्थान से किया है, ये इनका रोल नंबर हो जाएगा। आपको मालूम हुआ ग्रेजुएशन छत्तीस महीने यानी तीन ईयर की हो जाती है, यानी थ्री ईयर की, ठीक है। और उसके बाद 2017 में की है इन्होंने, इतने का पूर्णांक था और इन्होंने इतने अंक प्राप्त किए थे, तो परसेंट यहाँ पे बनी है और इन्होंने 2017 में किया था। ये पासिंग डेट लिखनी होती है। फिर आते हैं यहाँ के बाद, जैसे कि लेवल फर्स्ट वाले हैं वो तो यहाँ पे बी एस टी सी करके और पी एस टी की जो भी जानकारी है वो भर देंगे, और बी एड वाले हैं तो वो क्या करेंगे, bachelor of education B Ed कर देंगे। जो भी सब्जेक्ट बी एड में आपने ली थी, जैसे इन्होंने केमिस्ट्री मैथ लिया था और इन्होंने जो भी यूनिवर्सिटी है एम पी एस यू भरतपुर से, ठीक है, और ये इनका रोल नंबर है और दो वर्ष वाली की है, यानी इन्होंने चौबीस माह डाला है, ठीक है, और इन्होंने 2019 में की है, अठारह सौ का पूर्णांक था और इतने अंक प्राप्त किए थे और ये परसेंट बन के यहाँ पर देखो मेन चीज़ है ये पासिंग, आप कहते हैं ना प्रवेश तिथि क्या होती है, जिस भी कॉलेज से मोस्टली कमेंट आए थे आपने देखा होगा पिछले वीडियो में, तो जो भी जिस कॉलेज से आपने की है किस ईयर में की है वो मेन मायने रखती है, वहीं से आप कॉल करके इन चीज़ों को पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगी पासिंग आपकी प्रवेश तिथि और ये आपकी पासिंग डेट हो जाएगी। तो ये ही चीज़ें हैं जो मेन मांगी गई हैं, ठीक है। बाकी आगे चलते हैं, अब आ जाता है रीट 2021 का जो प्रमाण पत्र है वो, इसमें क्या है कि ये साइंस मैथ से है और ये तो सभी को कॉमन रहेगा बी एस ई आर अजमेर से, ठीक है। ये इनका रोल नंबर है और उसके बाद देखते हैं इन्होंने उत्तीर्ण किया है, जैसे 2021 में ही लिखा है ये, ठीक है। और देखा जाए तो परसेंट इनकी अठासी पॉइंट छियासठ है डेढ़ सौ में से, और बाकी नंबर यहाँ पे छिपा रखे इन्होंने, कोई बात नहीं। उसके बाद जो भी जानकारी है वो एन नहीं कर दी है, ठीक है। आगे देखते हैं तो क्या आप किसी बोर्ड या लोक सेवा द्वारा अनुचित साधन से पकड़े गए, यानी आप नकल करते हो तो आपको नो ही करना है इसमें, ठीक है। आगे चलते हैं तो वैकल्पिक विषय हैं, यानी आपने जो आपने कह सकते हैं ग्रेजुएशन जो की थी उनमें कौन कौन सी सब्जेक्टें थी, ठीक है, तो वो फिलअप करनी है। जैसे कि पे मैथमेटिक्स थी, सेकंड केमिस्ट्री और फिजिक्स, ठीक है। आगे चलते हैं, फिर आती है आपकी जो रीट है या आर टेट है, तो उसमें 2021 में आपने क्या लिया था, यानी जो कॉमन सब्जेक्ट होती है ना, जैसे कि भाषा के रूप में लेते हैं, तो भाषा फर्स्ट हिंदी थी, सेकंड इनकी संस्कृत थी, और जो भी जो मेन सब्जेक्ट है उनकी साइंस में थी, ठीक है। आगे विवरण ये देना होता है कि जो भी रीट में आपके कितने मार्क्स हैं उनका नब्बे परसेंट यहाँ पे लिखा जाता है। ग्रेजुएशन में जितनी भी परसेंट बनी है उसका दस परसेंट और टोटल दोनों का जोड़ के ये टोटल यहाँ पे आ जाता है, ठीक है।
उसके बाद प्रेफरेंस दी जाती है कि आप जो राजस्थान के जो भी तैंतीस ज़िले हैं आपको कौन सा ज़िले में प्रेफरेंस देनी होनी, यानी जो आ, कह सकते हैं आपको जॉब किस डिस्ट्रिक्ट को चूज़ करना है लेने के लिए, ठीक है। जैसे इन्होंने धौलपुर लिया है पहला, फिर दूसरा लिया है भरतपुर, तीसरा है दौसा, चौथा है करौली। तो इस हिसाब से अपनी ये प्रेफरेंस खुद की चॉइस होती है, ठीक है। तो इस हिसाब से भरना है। फिर आती है आपकी शुल्क स्थिति, ये ऑनलाइन भरवाया था गया था, साठ रुपये लगे थे सक्सेस, और ये रसीद संख्या ये नॉर्मली है जो भरवाई जाती है, ठीक है। जब रसीद बन के आती है तो ये कॉमन चीज़ है। उसके बाद लास्ट में सिग्नेचर हो जाता है। ये चीज़ें वो चीज़ें हैं इसमें लिखवाया जाता है, यानी ये खुद प्रिंटेड आता है कि जो भी मेरे द्वारा ऊपर उपयुक्त जानकारी भरी गई है वो बिल्कुल सही भरी गई है, ठीक है। तो इस प्रकार ये टोटली फॉर्म फिलअप करवाया गया था जिसमें ये जानकारी दे रखी है, ठीक है। और मुझे नहीं लगता है कि इसमें कोई जानकारी मैंने छोटी है जिसे नहीं बताया हो, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे होंगे आपने जो कमेंट्स किए हैं उनके मैं जवाब देता हूँ। जैसे कि कमेंट में सर फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं हो रहे हैं, सब सही है, फिर भी अपलोड साइन मतलब जो भी फ़ोटो और साइन है वो नहीं लिखा जा रहा है। तो सिंपल है, आपको जेपीजी साइड में जा सॉरी जो भी फ़ोटो है आपको जेपीजी में कन्वर्ट कर लेना है, अदरवाइज़ आप उसे केबी में कम कर लीजिए, यानी पचास से सौ के मध्य में आप उसे फ़ोटो या सिग्नेचर किसी को भी अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो आप एक मोबाइल से कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप ई मित्र से भरवाते हैं वो बेस्ट रहेगा, आपके खुद से कर देगा। नेक्स्ट है, किसी ने पूछा है हितेश दवे ने, सर पर्सनल डिटेल में नेशनलिटी का जो ऑप्शन है वो नहीं आ रहा है। तो देखो सिंपल है, आप खुद मोबाइल से भर रहे हैं तो हो सकता है नेट स्लो बजे हो सकता है या हैंग साइट हो रही तो नहीं हो रहा, लेकिन एक दो बार ट्राई करेंगे, अगर खुद की S S O I D या मोबाइल से भर रहे हैं तो वो ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। बाकी ई मित्र से भरवाते हैं तो ये प्रॉब्लम नहीं आती है। नेक्स्ट पूछा है किसी कुशल कुशल व्यास ने क्या पूछा है कि टीएसपी एरिया में ईडब्ल्यूएस वाले को जनरल कैटेगरी सेलेक्ट करनी है तो ईडब्ल्यूएस वाले ऑप्शन में यस भरा या नो, because रीट में ये मार्कशीट में मेरे कैटेगरी में ईडब्ल्यूएस दिया है। देखो ये ज़रूरी नहीं है कि आपके किसकी मार्कशीट में क्या दे रखा है, सिंपल सा लॉजिक होता है, ये होता है जब आप फॉर्म भर रहे हैं ना तो उस टाइम पे आपके पास जो सर्ट जिस चीज़ का आप रिजर्वेशन लेना चाह रहे हैं वो चीज़ है कि आपके पास। सिंपल सा लॉजिक ये है, नौ फरवरी से पहले का डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए। जैसे कि ओबीसी वाले हैं तो उनको छः महीने से पुराना, यानी छः महीने का पुराने से सिंपल सा लॉजिक होता है कि आपको नौ फरवरी से पहले का होना चाहिए, चाहे वो लास्ट टाइम उसी डेट का हो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे कि ईडब्ल्यूएस इन्होंने कर रखी है, तो मेरा मानना ये कि आप अगर आपके पास ईडब्ल्यूएस प्रेजेंट में है और नौ फरवरी से पहले का है, रनिंग में चल रहा है, तो आप है ईडब्ल्यूएस से भर सकते हैं। आगे पूछा है सीता महिला ने, ये कह रही है कि कॉमर्स वाले सब्जेक्ट किस तरह से भरें, जैसे कि उसमें अकाउंटेंस है, बैंकिंग है और बिजनेस और इकोनॉमिक्स और इकोनॉमिक्स और फाइनेंशियल मैनेजमेंट दिए हुए हैं। और आगे इनका मैसेज और भी है। देखो इनका लॉजिक ये है, आपने ग्रेजुएशन में कौन कौन सी सब्जेक्ट थी, आप ध्यान रखना, आपको मालूम ही होगा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे तो आपके ग्रेजुएशन लेवल पर होते हैं, यानी ग्रेजुएशन में आपके कौन सी सब्जेक्ट रही थी जो आप फिल करोगे ना वही चेक होंगी वहाँ पे जाके। तो बेस्ट ये रहेगा जो ग्रेजुएशन में सब्जेक्ट है ना वही फिल कर दो, वो बेस्ट रहेगा। और अधिक भी होती है किसी के पास, वैसे तो तीन ही सब्जेक्ट कॉमन होती हैं, अगर उससे ज़्यादा होती है तो आप तीन ही भर दें। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो वो खुद ही जान जाएंगे इन चीज़ों को। तो और जैसे भी कॉमर्स वाले इसी बार से जुड़े गए, अगर कोई प्रॉब्लम आती है ना इनके लिए एक एफिडेविट लग जाता है तो प्रॉब्लम नहीं आएगी, वो तो एफिडेविट लग के भी संशोधन हो जाता है इन चीज़ों में। नेक्स्ट है कोई एचपी या रस वाई टी के नाम से, क्या बिना रीट 2021 के अप्लाई नहीं कर सकते? देखो आपको अगर रीट 2021 दी है और वही अप्लाई कर सकते हैं, इसमें अदरवाइज़ कोई नहीं कर सकता, चाहे वो सीटेट से पास हो या किसी से भी पास हो, ठीक है। ये है Srivastava sir. Sir other state वाले किससे फॉर्म भरे जाएंगे, यानी टीएसपी या नॉन टीएसपी से? तो देखो मैंने वही बात की थी, अदर राज्य वाले नॉन टीएसपी से भरे, ठीक है, नॉन यानी अदर राज्य वाले हैं वो नॉन टीएसपी से भरे, टीएसपी से नहीं भरे, नहीं तो अदरवाइज़ आपकी मेरिट जब आएगी ना, यानी कहने का मतलब लिस्ट में नाम आएगा तो वो टीएसपी एरिया में आएगा, फिर उसमें आप पोस्टिंग लेने जाओगे या मैसेज मिल जाता है इन चीज़ों का, तो आप जाओगे तो वो तुम्हें पोस्टिंग ही नहीं देंगे, ये कहेंगे आप टीएसपी एरिया आना चाहिए था आपको जनरल में, आप टीएसपी एरिया में आ गए हो तो इस वजह से आपको पोस्टिंग नहीं मिलेगी। सिंपल सा लॉजिक ये होता है। फिर अमरेंद्र सिंह सर, बीएड की पासिंग डेट पता नहीं है क्योंकि मार्कशीट में करेक्शन करवाया था। देखो करेक्शन करवाओ कुछ करवाओ, इसे कोई लेना देना नहीं, आपने किस ईयर में पासिंग की है वो डेट डलवाएंगे। आपने संशोधन इसमें कितनी भी बार करवा लो कोई मतलब नहीं, आपकी पासिंग ईयर वही रहेगी जो आपने पास की थी पहली बार में, ठीक है। नेक्स्ट है आ, कोई रुचि मेहता है कि सर दिल्ली से सीटेट वाले अप्लाई कर सकते हैं क्या? देखो नहीं कर सकते, मैंने इससे पहले भी मैसेज में बताया था, जिन्होंने रीट 2021 दी है वही अप्लाई कर सकते हैं, अदरवाइज अदर कोई भी नहीं कर सकता। अच्छा ठीक है, जैसे किसी भी टेट को पास हो आप, ठीक है, लेकिन रीट होनी चाहिए आपके पास। ग्रीन नॉलेज से है कि सर मेरे फॉर्म में पर्सनल डिटेल में नेशनलिटी वाला नहीं खुल रहा है, यानी इनके भी वही प्रॉब्लम आ रही है और मैंने इन्हें पर्सनली मैसेज करके बताया वो क्यों दिक्कत आ रही थी। आगे है सर बीए में मेरा सब्जेक्ट होम साइंस सोशियोलॉजी और सोशल साइंस है और हम रीट एग्जाम हिंदी संस्कृत और सोशियोलॉजी से दिया है, फॉर्म या फॉर्म में क्या भरें जनरल हिंदी से। देखो सिंपल सा लॉजिक है कि जो भी आपने बीए या कुछ भी किया है ग्रेजुएशन लेवल पे या बीएससी की है या होम साइंस की है, ग्रेजुएशन में क्या सब्जेक्ट हैं वो ही चीज़ें फिल कर दो आप, तो आपको कोई लेना देना नहीं है कि आपने क्या सब्जेक्ट है भरी। अब इस टाइम पे फॉर्म में जो चीज़ें भरी जाएंगी यही वेरिफिकेशन होगी और डॉक्यूमेंट में कौन सी सब्जेक्ट हैं वो वेरिफिकेशन होती है, ठीक है। ध्यान रखना है जो भी बीए में जो भी आपकी सब्जेक्ट थी वो भर देनी है, ठीक है। नेक्स्ट ये कह रहे हैं कि सर अदर स्टेट वाले टीएसपी से भरें या नॉन टीएसपी से, तो इन्हें मैंने खुद से रिप्लाई कर दिया है, ये नॉन टीएसपी से भरेंगे, ठीक है। आगे है जे जे जन आधार की आईडी जब भामाशाह कार्ड का नंबर डाल डाले हैं तो कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। क्योंकि राजस्थान से है ना तो वो पहले भामाशाह चलता था, उसे ही कन्वर्ट करके जन आधार बना दिया है। आगे है आ, कोई है हरमित मान, सर मैंने इस पंजाब से हूँ, सेकंड ईयर की, मैं क्या रीट का form fill कर सकती हूँ, प्लीज़ रिप्लाई। तो, तो इन्होंने रिप्लाई कर दिया है, आ, ये नहीं भर सकती, ठीक है, क्योंकि आपको मालूम हुआ मैं इससे पहले भी बताया कि रीट 2021 पास होगा वही भर सकता है इसे। नेक्स्ट मैसेज देख लेते हैं, किसी का कमेंट है कि प्रियंका प्रियंका शर्मा है कि इन्होंने कहा भाई 118 है, क्या मुझे भरना चाहिए? देखो ये तो आपके ऊपर डिपेंड है, भरना चाहिए नहीं। रीट वैसे भी विवादें चल रही है इस टाइम पे, तो आपको भर देना चाहिए। सर यूपी से हूँ, डी डी एल एड कर रखा है, ये भर सकती हूँ क्या सर? देखो आप नहीं भर सकते, अगर आप रीट 2021 नहीं दिए तो आप नहीं भर सकते, ठीक है, अगर दी है तो भर सकते हैं। सर मेरी बीएड की पासिंग डेट गलत हो गई है तो अब मैं क्या करूँ? आप 9 फरवरी का इंतज़ार कीजिए, वैसे भी मैंने पर्सनली मैसेज इनको किया है, 9 फरवरी बाद आपको एक ऑप्शन और दिया जाएगा, यानी मौका दिया जाएगा कि आप अपनी जो भी गलती की है उसे सुधार लें। मनीषा बी एल चौधरी हैं, सर बी ए मैंने बी एड है वो फर्स्ट ईयर प्लान की, की थी 2014 में एडमिशन लिया था, बट इन्होंने मैंने पर्सनल मैसेज कर दिया है।